अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Female Reproductive system के Female Reproductive system में कौन से ऑर्गन कौन से पार्ट शामिल है। इससे पहले हमने मेल Reproductive system को पढ़ा है। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो प्लीज़ काइंडली चैनल पर जाकर उस लेक्चर को देख लीजिए। Female Reproductive system जो है ये consist of a pair of ovaries, fallopian tube, uterus, cervix and vagina. ये फाइव पार्ट्स है Female Reproductive system में। सबसे पहले पेयर ऑफ ovaries, ये वाला पोर्शन जो है इसको हम ओवरी कहते हैं, जो कि प्रोड्यूस करता है फीमेल गैमीट एग या उवा, इसे हम कहते हैं। एग जो है या उवा जो है यहाँ पर प्रोड्यूस होता है ओवरी में। ये जो है ये three to five centimetre long है ये, और three to three two to three centimetre wide है। इसके अलावा ये जो फीमेल सेक्स हार्मोन है उसको भी सिक्रेट करते हैं। फॉर एग्जांपल एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन जो हार्मोन है ये ओवरी से सिक्रेट होते हैं। तो ये जो है ये फीमेल गैमीट है जो कि प्रोड्यूस करता है फीमेल गैमीट, जिसको हम एग कहते हैं। इसके अलावा फैलोपियन ट्यूब, ये फैलोपियन ट्यूब है या Oviducts भी हम इसे कहते हैं। ये टेन सेंटीमीटर लॉन्ग होता है, ये फैलोपियन ट्यूब टेन सेंटीमीटर लॉन्ग होता है और इसमें ciliated and non ciliated cells होते हैं, जो कि यहाँ पर जो एग रिलीज होता है उसको यहाँ पर मूव करता है uterus की तरफ। इसके बाद जो पार्ट है uterus, ये वाला पोर्शन इसको हम uterus कहते हैं। uterus जो है ये receive, retain and nourish a fertilize ovum. यहाँ पर जो Oviducts है इसमें एग की फर्टिलाइजेशन होती है। फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस जो है वो फैलोपियन ट्यूब में होता है, Oviducts में होता है। तो फिर यहाँ से आकर यहाँ पर इसकी इम्प्लांटेशन होती है जाइगोट की या एम्ब्रियो की। तो uterus जो है वो रिसीव करता है इस एक जाइगोट को, यहाँ पर इसकी इम्प्लांटेशन होती है। नाइन मंथ तक इसकी ड्यूरेशन के है, जहाँ पर ये रह यहाँ पर रह जाता है, इसको न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड करता है और रिटेन करता है इस एम्ब्रियो को यहाँ पर uterus में। uterus तीन पार्ट्स है इसके। आउटर मोस्ट पार्ट ये वाला इसको हम पेरीमेट्रियम कहते हैं। ये outer most thin covering layer है, ये वाला इसको हम पेरीमेट्रियम कहते हैं। मिडल लेयर जो है ये इसको हम मायोमेट्रियम कहते हैं। ये मिडल लेयर है जो कि स्मूथ मसल कंट्रेक्टाइल मसल से बना है, जो कि कंट्रैक्ट होता है ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ और बेबी को बॉडी से एक्सपेल कर देता है। यहाँ पर अंदर वाला जो पोर्शन है इसको हम इंडोमेट्रियम कहते हैं, जो कि स्पंजी लाइनिंग इनरमोस्ट लेयर है uterus का। और implantation of embryo जो है ये यहाँ पर इस इंडोमेट्रियम में होता है। इम्प्लांटेशन और इसकी फिर एम्ब्रियो की डेवलपमेंट ये यहाँ पर uterus में होती है।
पोर वाला पार्ट जो है यूट cervix, ये वाला, इसको हम cervix कहते हैं। ये नॉर्मली ब्लॉक होता है, म्यूकस इसमें यहाँ पर होता है, ये नॉर्मली ब्लैक पोर्शन है, यहाँ पर ये ब्लैक होता है। लास्ट वाला पोर्शन जो है vigina, तो ये वाला पोर्शन ये vigina है। ये तकरीबन एट से लेकर टेन सेंटीमीटर लॉन्ग है और एक्सटीरियर पार्ट है। इसको हम बर्थ कैनाल भी कहते हैं, क्योंकि जो बर्थ होता है बेबी का वो इसी रास्ते से होता है यहाँ पर, तो इसलिए हम इसे बर्थ कैनाल भी कहते हैं। मेंस्ट्रुअल फ्लो ये भी इस रास्ते से होता है। अगर यहाँ पर एग रिलीज हुआ उसकी फर्टिलाइजेशन नहीं हो गई तो एंडोमेट्रियम की जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो यहाँ पर यहाँ पर स्टार्ट होता है इस vigina के ज़रिए से। इसके अलावा यूरेथ्रा जो है इसको इसके इंटीरियर वाल में इस vigina में यूरेथ्रा को एम्बेडेड किया जाता है और यहाँ पर स्पर्म को खारिज किया जाता है और फिर स्पर्म यहाँ से ट्रेवल करके Oviducts तक आता है और यहाँ पर फर्टिलाइज करता है एग को और जायगोट की फॉर्मेशन होती है। फिर ये जायगोट यहाँ से आकर यहाँ पर इम्प्लांट होता है और बेबी एम्ब्रियो यहाँ पर इम्प्लांट होता है, फिर इसकी डेवलपमेंट होती है uterus के अंदर। तो ये था आज का लेक्चर Female Reproductive system.